आज एक बार फिर कोर्ट ने रामपाल को हत्या के मामले में उम्र कैद की सजा सुनाई। आपको बता दें कि इससे पहले भी कोर्ट ने मंगलवार को एक मामले में रामपाल को उम्र कैद और एक लाख जुर्माने की सजा सुनाई थी। जज ने आज जैसे ही आरोपी रामपाल की सजा घोषणा की तो वह फूट फूट कर रोने लगा और घुटने के बल बैठ गया। जज से बोला, आप तो कबीर भक्त हैं, कुछ तो रहम करो। लेकिन जज ने इस पर कुछ जवाब नहीं दिया और उठकर चल दिए। दरअसल बात यह है कि कोर्ट में सुनवाई शुरू होने से पहले खुद जज ने ही रामपाल को बताया था कि वह कबीर के दोहे सुनते हैं। और जब जज ने सजा की घोषणा की तो रामपाल ने उन्हें याद दिलाया कि आप कबीर भक्त हैं, इतनी कठोर सजा क्यों दे रहे हैं। आपको बता दें कि सुनवाई के लिए जेल परिसर में ही विशेष अदालत लगाई गई थी, जहां जज ने सजा की घोषणा की। इससे पहले पांच लोगों की हत्या के मामले में भी रामपाल को आजीवन कारावास की सजा सुनाई जा चुकी है। जेल पहुंचते ही रामपाल को अब नई पहचान मिल गई है। अब वह कैदी नंबर 1008 के स्थान पर कैदी नंबर 1005 के नाम से जाना जाएगा।